गिराया क्यों?
और हमारी फौज में कहावत है, ज्यादा बहस ना करो, मारो कुट्टो और आगे बढ़ो।
तो फाइनली दोस्तों सुपरस्टार Shahrukh khan की फिल्म डंकी आज इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने ग्यारह दिन पूरे कर रही है। लेकिन दोस्तों इन ग्यारह दिनों में इस फिल्म ने इंडिया के साथ साथ दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस से अभी तक कितने करोड़ रुपए की कमाई कर ली है, ये इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। साथ ही साथ बात करने वाले हैं इस फिल्म के वर्ल्ड वाइड टोटल कलेक्शंस के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी Shahrukh khan के डाहट फैंस है, उनकी फिल्म डंकी को देख चुके हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों सुपरस्टार Shahrukh khan की इस साल रिलीज होने वाली तीसरी बड़ी फिल्म है और दोस्तों इस फिल्म का डायरेक्शन किया है Rajkumar Hirani ने। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चलें कि Shahrukh khan की डंकी जो कि एक सोशल कॉमेडी ड्रामा फिल्म है, इस फिल्म के लीड में दोस्तों आपको शाहरुख के अलावा Tapsee Pannu, Vicky Kaushal और बोमन ईरानी नजर आए हैं। यह भी दोस्तों एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जिसे कि ऑडियंस की तरफ से अच्छा रेस्पॉन्स मिलता हुआ नजर आया और दोस्तों लगभग चार हजार स्क्रीन पर और सुपरस्टार प्रभास की फिल्म सलार से क्लेश होने के बावजूद भी डंकी ने जहां अपने पहले दिन उनतीस करोड़ बीस लाख रुपए कमाए, तो वहीं दोस्तों ऑडियंस की तरफ से मिलने वाले अच्छे रिव्यूज के बाद इस फिल्म ने चार ही दिनों में सौ करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर दिया। दोस्तों बताते चले आपको कि डंकी इस साल सुपरस्टार Shahrukh khan के लिए तीसरी फिल्म थी जिसने कि सौ करोड़ से ज्यादा की कमाई की और उनकी दोनों ही फिल्मों ने लगभग छह सौ और पांच सौ करोड़ से ज्यादा की कमाई की थी। यही वजह है दोस्तों कि डंकी को भी ऑडियंस की तरफ से अच्छा रेस्पॉन्स मिलता हुआ नजर आया और दोस्तों इस फिल्म ने भी अपने पहले हफ्ते में all India net box office पर एक सौ साठ करोड़ बाईस लाख रुपए कमाए। दूसरे हफ्ते की भी शुरुआत इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ठीक ठाक रूप में की और दोस्तों इस फिल्म ने जहां अपने नौवें दिन सात करोड़ रुपए कमाए, तो वहीं दोस्तों कल अपने दसवें दिन इस फिल्म से उम्मीदें तो थी कि यह फिल्म डबल डिजिट के आंकड़े को टच करेगी, लेकिन इस फिल्म के कलेक्शंस नाइट में थोड़े कम रहे हैं और इस फिल्म ने कमाए हैं नौ करोड़ दस लाख रुपए। इन नौ करोड़ दस लाख के साथ ही ये फिल्म एक सौ पिछहत्तर करोड़ रुपए की कमाई all India net box office पर कर चुकी है। वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों ये फिल्म अपने शुरुआती नौ दिनों में तीन सौ चालीस करोड़ रुपए कमा चुकी थी। कल के कलेक्शंस के साथ ही दोस्तों इस फिल्म ने तीन सौ अट्ठावन करोड़ रुपए कमा लिए हैं। तो वहीं दोस्तों आज ये फिल्म दो करोड़ बीस लाख रुपए के एडवांस लेकर ओपन हुई है। आज की भी दोस्तों मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग ऑक्यूपेंसी इस फिल्म की कल की ही तरह ट्रेंड कर रही है। यही वजह है कि यह फिल्म दोस्तों आज अपने ग्यारहवें दिन इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर जहां डबल डिजिट के आंकड़े को टच करती हुई नजर आ रही है और लगभग ग्यारह से बारह करोड़ रुपए की कमाई आज भी करने वाली है। ऐसे में इस फिल्म का टोटल एक सौ सत्तासी करोड़ रुपए का all India net box office पर हो चुका होगा। वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों ये फिल्म लगभग तीन सौ अस्सी करोड़ रुपए के आंकड़े को आज टच कर चुकी होगी। और इसी के साथ दोस्तों Shahrukh khan की फिल्म Dunki Box Office पर एक हिट ट्रेंड कर रही।